नमस्कार, आप देख रहे हैं Devnagri India News. सिरोही जिले के छोटे से गांव के एक मैकेनिक ने पैराग्लाइडिंग तैयार किया है। दावा है कि यह पैराग्लाइडिंग करीब 70 से 80 किलो वजन को लेकर 5000 मीटर की ऊंचाई तक आराम से उड़ सकता है। तो चलिए जानते हैं कि यह किस प्रकार का विमान है और इसे किस प्रकार से बनाया है। जुड़ते हैं हमारे वेब के मुख्य संपादक राहुल रावल से, जिन्होंने हिम्मत से मिलकर एयरक्राफ्ट के बारे में जानकारी ली।
आप देख रहे हैं Devnagri India News. सिरोही जिले के शिवगंज तहसील में केसरपुरा गांव स्थित है। केसरपुरा गांव के एक 28 वर्षीय युवा ने एक ऐसा इन्वेंशन किया है कि जिससे पूरे सिरोही जिले में हाहाकार मच गई है। ये किस प्रकार का इन्वेंशन है, आइए इनसे ही जानते हैं। नमस्कार हिम्मत, इस इसके बारे में बताइए कि ये क्या चीज़ है और इसको आपने क्या नाम दिया गया है।
नमस्कार, मेरा नाम हिम्मत राज है और मैं 12 साल से साइंटिफिकल्स मूवमेंट्स पर काम कर रहा हूँ, उड़ने वाले रिसर्च कर रहा हूँ। और अभी जो मेरा पहला डिवाइस है ये हैंग ग्लाइडर्स हैं, इसको मिनी ट्राइक के नाम से भी जानते हैं। ये दुनिया के सबसे हल्के प्लेन में से हैं। इसका वजन चौंतीस के जी का है। ये 80 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चल सकता है और इसकी जो टॉपेस्ट हाइट है ये पंद्रह हज़ार मीटर की हाइट तक जा सकता है, यानी पंद्रह किलोमीटर की हाइट तक। एक बार फ्यूलिंग के दौरान इसका 120 किलोमीटर का एक अराउंड होता है। इसके अंदर लगे हुए इंजन्स और इसके सारे पैटर्न्स हमने खुद हाथ से बनाए हुए हैं। हमको पता है इसकी क्षमता भी बहुत ज़्यादा लंबे समय तक चलने के लिए नहीं है, लेकिन इसके बाद के जो भी डिवाइस आएंगे वो नेचुरली बेटर रहेंगे। लेकिन जो फ़िलहाल में है मैं आपको बता देता हूँ, इसमें 162 स्टॉक इंजन लगा हुआ है और इसके अंदर लगने वाले प्रोपेलर्स वगैरह सब होम मेड हैं, जो हमारे खुद के डिज़ाइंस हैं। इसमें जो इंजन्स हैं और इसके साथ में पंखे का जो कॉम्बिनेशन है, इसके साथ में एक ग्लाइडर लगता है, जो कि एक पतंगनुमा ढांचा होता है, स्टील्स मटेरियल्स में बनता है, स्टील्स, नाइलॉन्स। इसमें ये पतंग जो होता है ये दबाव बनाने का काम करता है। दिस इज़ अ प्लेन, क्योंकि ये प्लेन की तरह ही मूवमेंट करता है। इसमें कई सारे एरोमेटिक चैप्टर्स भी हैं, कई सारी ऐसी चीज़ें भी हैं जो आप सोशल मीडिया से जान सकते हैं। वैसे ये ग्लाइडर अभी हमने उड़ा के चेक भी किया है, एक बार, एक दो बार हमने उड़ाया है, बहुत बेहतरीन तरीके से उड़ता है। कलेक्टर साहब ने हमने कलेक्टर साहब से हमने परमिशन मांगी थी इसके बारे में कि हमें इसको एक बार एयरपोर्ट ऑफ सिरोही से उड़ाना है। बहुत जल्दी वो परमिशन देंगे भी, उन्होंने हमको सांत्वना भी दी है।
ये जो आपने ये बनाया है ये आपका पहला प्रोडक्ट है या इससे पहले भी जो है आपने कोई प्रोडक्ट जो मार्केट में लॉन्च की है?
हाँ, इससे पहले आ, कुछ छोटी मोटी चीज़ें हैं, जैसे बच्चों के खिलौने हैं उड़ने वाले, या फिर टायर से रिलेटेड कोई कई सारे प्रोडक्ट्स हैं, लिक्विड्स हैं, कुछ इंजेक्शन पंक्चर्स हैं, कुछ स्टिक्स वगैरह हैं। कई सारी चीज़ें हैं जो मैंने ऐसे टायर के मद्देनज़र कि कोई रोड पे जा रहा है, गर्मियों में यहाँ में काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर रहता है तो टायर बहुत ज़्यादा पंक्चर होने की समस्या रहती है। तो कई सारे लोगों ने मुझे बताया भी था कि इसका सॉल्यूशंस निकालना है। इसके सॉल्यूशंस को निवारण में देखते हुए हमने एंटी पंक्चर लॉकर का एक प्रोडक्ट बनाया था जो मार्केट में चलता है और काफ़ी ज़्यादा बेहतर चलता है।
और इसके अलावा भी कई सारे ऐसे खिलौने भी हैं जो मार्केट में मिलते हैं, लेकिन ये छोटे मोटे प्रोडक्ट अभी हम बहुत ज़्यादा कम चला पा रहे हैं क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा समय ज़ाया भी होता है। अभी हमारे साथ में कुछ इन्वेस्टर भी जुड़े हुए हैं जो पैसे लगा रहे हैं, जो फाइनेंशियली तौर पे हमको पैसे भी दे रहे हैं, तो हम इस मूवमेंट को काफ़ी ज़्यादा आगे बढ़ा पा रहे हैं और हम इसमें काबिलियत भी हासिल कर पा रहे हैं। इसकी शख्सियत के पीछे कई सारे लोगों के हाथ भी हैं, जैसे आ, मेरे पास में रहने वाले भंवर कुमावत भी हैं, मेरे साथ में हमेशा हाथ बटाने वाले सिकंदर राणा भी हैं, मेरे एक मित्र मंडल के एक और युवा मंडल भी हैं जो दीर्घायु के भी हैं, अच्छी हैं, ईश्वर करे इनकी दीर्घायु हों। संजय परिहार जो शिवगंज के हैं, बहुत अच्छा सपोर्ट किया इन्होंने भी। भंवर कुमार कुमावत विशेष प्रकार से इन्होंने फाइनेंशियली बहुत अच्छा सपोर्ट किया है हमारा सिकंदर राणा के साथ में मिलकर। तो हमने इस डिवाइस को काफ़ी बेहतरीन बनाया है। हम चाहते हैं कि गवर्नमेंट इस पर थोड़ा मद्देनज़र डाले, अदरवाइज़ तो हम इस प्रोसेस को आगे बढ़ाने का काम कर ही रहे हैं।
जैसा कि आपने कि ये उड़ने वाला यंत्र बनाया है, सुरक्षा को लेकर आपने क्या क्या ध्यान दिए इसको?
देखो, जिस तरीके से हमने इसको बनाया है, इसके वेट लिफ्टिंग के दौरान जितना इंसान अंदर बैठना चाहिए, उसका वेट जितना होना चाहिए, हमने वो सारा मेंटेन करके रखा है। लेकिन इसके अलावा भी अगर उड़ते वक्त इसमें कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती है, अगर इसके इंजन में भी कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती है, तो इसमें एरोमेटिक चैप्टर ये रहता है कि ये पतंगनुमा ढांचा हवा में ये स्लाइड हो सकता है। तो आप अगर 1000 मीटर की हाइट पर होते हैं तो 12000 मीटर तक आप लॉन्ग टाइम तक स्लाइड कर सकते हैं और आप सेफली लैंडिंग कर सकते हैं कहीं भी खुली जगह देखकर। फिर भी अगर आपको यूँ लगता है कि मैं अगर कहीं लैंडिंग नहीं कर पाऊँगा, बहुत बड़ी सिटी है, तो हम साथ में एक इमरजेंसी पैराशूट रखते हैं, जिसमें आपको एक रस्सी खींचनी होती है और एक पैराशूट निकलता है बाहर, और फिर आप 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से धीरे धीरे नीचे आ जाएंगे सेफली। अगर आप कहीं भी उतर जाते हैं तो आपको किसी भी तरह की कोई जनहानि नहीं होगी।
जैसा कि हिम्मत आपने बताया कि आपने दसवीं तक की पढ़ाई की है, तो दसवीं तक ये ज्ञान जो है आ, मिलना थोड़ा मुश्किल है, तो आपको इसके प्रति कहाँ से जिज्ञासा जागी?
देखो, मैं बचपन से ही उड़ने वाली चीज़ों पर काफ़ी ध्यान देता आया हूँ। पढ़ाई करने के साइड ऑफ टाइम में भी मैं इन चीज़ों पर ध्यान देता था। बचपन के मेरे बनाए हुए खिलौनों से ही मैं खेलता था। उड़ने वाले खिलौने भी मेरे बनाए हुए होते थे और काफ़ी एडवांस होते थे। तो उड़ने वाली चीज़ों पर मैं थोड़ा विशेष तौर से था, क्योंकि मुझे उड़ने वाली चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। तो इस पर मैंने रिसर्च करते करते लगभग बचपन से करता आया हूँ। मैं अट्ठाईस वर्ष का हूँ, तो लगभग मैं सात आठ साल से इन चीज़ों के बारे में काफ़ी ज़्यादा सीरियस हो गया था। उसके बाद मैं करीबन दसवीं पास करने के बाद में मुझे लगा कि मुझे कुछ ऐसे काम करने चाहिए जो देश हित के लिए बेहतर हो, हमारे देश के लिए बढ़िया हो, ताकि क्योंकि मैं चाहता हूँ कि मैं ये कर सकता हूँ, अगर कोई देश का युवा चाहे तो वो भी ये कर सकता है। मैं ये करके दिखाना चाहता हूँ।
हिम्मत, आपको ये बनाने में कौन कौन सी समस्याओं का सामना करना पड़ा?
देखिए, इसको बनाने में तो कहीं से मैं आपको क्या बताऊं कि इसको मैंने कई बार बनाया है, एक ही दफ़ा नहीं बनाया। इसको मैंने पहले करीबन तीन चार बार और बना चुका हूँ इसको, और वो हमेशा से ही डिफ़ॉल्टेड हुआ करता था और बेस्ट ऑफ द फ्लाइंग नहीं होता था। उसके मोमेंटम कई सारे ऐसे टूटे हुए भी पड़े हैं हमारे पास में, ऐसे स्ट्रक्चर जो मैं आपको बताऊंगा। अरे ऐसे मोमेंटम किए भी हैं, हम पहाड़ी पे लेके जाते थे, सिर्फ इस ग्लाइडर को भी लेके जाते थे, इसको भी हमने कई बार चेंजेस किए, तब जाके इसके मेन पॉइंट हमको मिले कि how to flying this glider.
तो हम इसको कई बार पहाड़ी पे भी लेकर गए, वहाँ पे कभी सडनली फ्लाइंग हो जाती थी अचानक, तो मैं कभी गिर भी गया हूँ। मैंने महीने भर तक का बेड रेस्ट भी निभाया है, मेरी कमर में चोट लग गई थी, कई बार ऐसी चोटें लगी भी हैं। इसको मैं बहुत लेकर भी घूमे हैं। हमारे पास इतने पैसे भी नहीं हुआ करते थे कि रोज़ाना हम लोडिंग में इसको लेकर जाएँ, बाइक पे वगैरह लेकर जाते थे। काफ़ी सारी फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स भी थी। हमारे इन्वेस्टर भी बहुत ज़्यादा एकदम सामान्य प्रकार के हैं, इतने सामान्य हैं कि मतलब उनके पास में सिर्फ मजदूरी करके, मेहनत मजदूरी से जो पैसा आता है बस उसी से इन्वेस्ट करते करते लगभग 8 महीने की कड़ी मशक्क़त के बाद में इस प्रोजेक्ट को हमने सफल कर दिखाया।
तो कुल मिला के कितना व्यय हुआ होगा और ये जब अब आप मार्केट में लॉन्च करेंगे तब आप इसको बेचेंगे, अगर बेचेंगे तो कितनी कीमत में बेचेंगे आप?
हम्म। इसको बनाने में अभी तक के जो ग्लाइडर का खर्चा हुआ है करीबन अभी तक 2 लाख रुपए के आसपास मैंने इसमें लगा दिया, लेकिन कई सारी ऐसी चीज़ें बाकी भी हैं जो इसके अंदर लगानी बाकी है, क्योंकि अभी ये पार्टीशंस मैं किसी को देने लायक नहीं समझता। इसको मैं खुद ही उड़ाऊँ तो ठीक रहे। अगर इसको मैं बेहतरीन तरीके से बनाने जाऊँ कि इसको एक लॉन्च करें तो इसमें कई सारे बदलाव होंगे, इंजन्स हैं, इसके हार्नेस हैं, कई सारे सिस्टम में बदलाव होंगे। तो इन्वेस्टमेंट तो क्या बताऊँ आपको कि ऑनलाइन प्राइसेस हैं, बदलते रहते हैं। <clears throat> ये फ़िलहाल हमारा होममेड और सेल्फ मेड है, इंजन भी हमने खुद बनाया है, उसके एक टोटल एक एक पार्ट हमने खुद ही बनाया, टोटल इंडिया मेड है।
बहुत बहुत धन्यवाद हिम्मत। और <clears throat> मैं अपने दर्शकों को आपका इसका लाइव डेमो भी दिखाना चाहूँगा, तो मैं चाहता हूँ कि एक बार इससे जो है आप लाइव डेमो करके बताएं।
जी जी जी। जी, मैं आपको एक बार इसको।
यह थे हिम्मत, जिन्होंने इस विमान को किस प्रकार बनाया है, कितनी लागत लगी है, बनाने में क्या-क्या समस्या हुई, इस सब के बारे में हमें जानकारी दी। दावा है कि यह पैराग्लाइडर करीब 70 से 80 किलो वजन लेकर 5000 मीटर की ऊंचाई पर आराम से उड़ सकता है। इस पैराग्लाइडर में वर्तमान में पेट्रोल के लिए 2 लीटर का टैंक लगा रखा है, जिससे 40 मिनट तक लगातार 80 किलोमीटर की रफ्तार से हवा में उड़ सकते हैं। 5 लीटर पेट्रोल का टैंक लगाने पर 150 किलोमीटर तक का सफ़र आराम से तय किया जा सकता है। युवक ने अब कलेक्टर से पैराग्लाइडर को उड़ाने की परमिशन मांगी है। जिले के शिवगंज तहसील के केसरपुरा गांव के रहने वाले हिम्मत राज मीणा ने यह इनोवेशन किया है। 4 भाइयों और एक बहन से सबसे छोटे हिम्मत ने 10वीं क्लास तक पढ़ाई की है। पढ़ाई में मन नहीं लगने पर उसने 2010 में स्कूल जाना छोड़ दिया और मैकेनिक का काम करने लगा। पिछले 8 महीने से वह इस पैराग्लाइडर को बनाने में जुटा था। हिम्मत के पिता शिक्षा विभाग में चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी थे, जो 5 साल पहले रिटायर हुए थे। जब उन्होंने एयरक्राफ्ट बनाने का काम शुरू किया, तभी से वह उसको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करते रहे। हिम्मत के साथ ही संजय परिहार और भंवर प्रजापत भी उनके प्रेरित करते रहे। इसके अलावा सिकंदर राणा छोटे से छोटे और बड़े से बड़े काम के लिए हमेशा सहायक के रूप में साथ खड़े रहते थे।
पैराग्लाइडर को असेंबल करने में सिर्फ 15 मिनट लगते हैं। इसमें पेट्रोल के लिए 2 लीटर पेट्रोल का टैंक लगा रखा है, जिससे 40 मिनट तक लगातार 80 किलोमीटर की रफ्तार से हवा में उड़ सकते हैं। अगर 5 लीटर पेट्रोल का टैंक लगाते हैं तो 150 किलोमीटर तक का सफ़र आराम से तय किया जा सकता है। हिम्मत ने दावा किया है कि उनका बनाया पैराग्लाइडर 5000 मीटर तक की ऊंचाई पर उड़ने में सक्षम है। उन्होंने कहा कि उनका बनाया पैराग्लाइडर 34 किलो वजन का है, जो संभवतः दुनिया का सबसे हल्का पैराग्लाइडर है। इस पैराग्लाइडर का वजन और इंजन की क्षमता बढ़ाने के साथ ही इसे दो सीटर और चार सीटर भी बनाया जा सकता है। इसमें सबसे बड़ी विशेषता यह है कि हवा में 15,000 मीटर की ऊंचाई पर जाने के बाद इंजन को बंद किया जा सकता है। इसके बाद भी यह कई किलोमीटर तक हवा में उड़ान भरेगा। Devnagri India News से जुड़ने के लिए धन्यवाद।